हेलो हाय नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे, कैसे सब हाल चाल। आशा करता हूँ सब अपने जीवन में स्वस्थ, मस्त और व्यस्त अपनी पढ़ाई में, जो कि CET ग्रेजुएशन सत्ताईस सितंबर को एग्जाम है उसमें होंगे। आज हम बात करेंगे उसी एग्जाम के तहत आने वाले टॉप एमसीक्यू, महत्वपूर्ण एमसीक्यू के बारे में, जो कि इस एग्जाम के लिए नहीं बल्कि आने वाले सारे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे। और मैं आपको विश्वास, गारंटी देता हूं कि इनमें से अच्छे खासे क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको सीधे एग्जाम में देखने को मिलेंगे, चाहे वो करंट अफेयर के हो, चाहे वो स्टैटिक जीके हो। और साथ ही जो कड़ी मेहनत करने वाले विद्यार्थी है उनके लिए SK Study Academy लेके आए हैं एक एप्लीकेशन, जिसके अंदर हमने 10 मॉडल पेपर मात्र 10 रुपए में रखे हैं। वो वो मॉडल पेपर ऐसे हैं जो कि R S M S S B के पैटर्न पर आधारित हैं। सारे नए क्वेश्चन उसको मैंने पर्सनली हमारी टीम ने मॉनिटर करके डिजाइन किए हैं। उस वहाँ जाइएगा, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाइए, डाउनलोड कीजिए और इस पहल को सक्सेस बनाइए। चलते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ। प्रोपल्सन मॉड्यूल का डिजाइन क्या होगा? जो कि चंद्रयान थ्री में प्रोपल्सन मॉड्यूल था उसका डिजाइन क्या था आपको बताना है। बॉक्स जैसी संरचना जिसमें जिसके एक तरफ सौर पैनल और ऊपर सिलेंडर था। दूसरा, सभी तरफ सौर पैनलों के साथ आयताकार आयताकार संरचना थी। तीसरा, शीर्ष पर एक गोले वाला घन था। चौथा, उपयुक्त में से कोई नहीं। इस, इस प्रश्न का आपको उत्तर देना है। वीडियो को पॉज करके दे सकते हैं इसका उत्तर कमेंट सेक्शन में। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, बॉक्स जैसी संरचना थी जिसका एक तरफ तो सोलर पैनल था और दूसरी तरफ उसका सिलेंडर लगा था उसको एनर्जी देने के लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, चंद्रयान थ्री मिशन के निदेशक कौन थे? आपको बताना है कि चंद्रयान थ्री जो लॉन्च हुआ था उसके निदेशक कौन थे, डायरेक्टर कौन थे, उसका नाम बताना है। पहला है वीर मुथुवेल, दूसरा है बी एम वनिता, तीसरा है रितु करिधल, चौथा है डी के सिवान। इसका सही उत्तर आप वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रितु करिधल, जो कि चंद्रयान थ्री के मिशन के निदेशक थे, डायरेक्टर थे। उन्होंने पूरा मॉनिटर किया है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चंद्र चंद्रयान थ्री चंद्रमा पर कहां उतरेगा, ये आपको बताना है। ये इजी क्वेश्चन है। पहला है दक्षिणी ध्रुव के पास, दूसरा उत्तरी ध्रुव के पास, तीसरा भूमध्य रेखीय क्षेत्र के पास और चौथा उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर हो जाएगा दक्षिणी ध्रुव पे। ये कहां उतरेगा? दक्षिणी ध्रुव पे, साउथ पोल पे, साउथ पोल ऑफ मून पे यह मिशन चंद्रयान थ्री जो भारत का है, इसरो ने छोड़ा है, वो उतरेगा दक्षिणी ध्रुव पर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न कह रहा है कि चंद्रयान थ्री मिशन में इसरो की किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा? पहला, चंद्रमा चंद्र चंद्रमा की सतह बहुत कठोर है, लैंडर और रोवर के चरम स्थितियों का सामना करने में सक्षम होना होगा उसको।
फिर है लैंडिंग चंद्रमा स्थल के दक्षिणी ध्रुव के पास, जो एक बहुत ही दूरस्थ और अज्ञात क्षेत्र है। अगला है लैंडर और रोवर को पृथ्वी के संवाद के साथ संवाद करने में सक्षम होना होगा, लेकिन चंद्रमा का वायुमंडल बहुत पतला है जिसमें संचार बहुत मुश्किल होगा। आप देख सकते हैं दोस्तों कि इन तीनों ऑप्शन में मैंने कुछ और क्वेश्चन ऐड किए हैं, इसी में क्वेश्चन ऐड किया कि चंद्रमा का सतह कमजोर बहुत कठोर है, वहाँ का वायुमंडल बहुत ही पतला है, वो कि दक्षिणी ध्रुव के पास उसका जो लैंडिंग स्थल है चंद्रयान थ्री का वो रखा गया है। तो उसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी सही होगा। आगे चलते हैं, चंद्रयान थ्री में लैंडर और रोवर द्वारा कौन से वैज्ञानिक उपकरण ले जाए जाएंगे? इसका सही उत्तर बताना आपको। सतह विज्ञापन उपकरण, वायुमंडलीय विज्ञान उपकरण, जल विज्ञान उपकरण और ऑप्शन डी सही उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर उपरोक्त सभी हो जाएगा, क्योंकि चंद्रयान थ्री में जब लैंडर रोवर को तैयार किया गया था उसके साथ उपकरण कौन कौन से लगाए थे? सतह विज्ञान उपकरण, क्योंकि वह सतह का स्टडी करेगा, वायुमंडलीय विज्ञान उपकरण वायुमंडल का स्टडी करेगा, और जल विज्ञान। चंद्रयान थ्री का जो मेन मकसद है कि वहाँ पर जल की उपस्थिति है कि नहीं है, वो देखने के लिए जल विज्ञान उपकरण भी चंद्रयान थ्री में अटैच किया गया था। तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजोलिया किसान आंदोलन की अवधि क्या है, कौन क्या थी? आपको बताना है बिजोलिया किसान आंदोलन था जो कि तीन फेज में हुआ था। बताना है आपको कि क्या फेज था, उसका टाइम पीरियड क्या था। अठारह सौ सत्तानवे से पचास, अठारह सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ तैंतालीस, अठारह सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ इकतालीस, अठारह सौ पैंतालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस। इसका सही उत्तर आप वीडियो को पॉज करके आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। इसका उत्तर हो जाएगा अठारह सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ इकतालीस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, राजस्थान के भीलों के लिए गोविंद गुरु द्वारा गठित सामाजिक धार्मिक संगठन निम्नलिखित में से कौन सा है? आपको बताना है गोविंद गुरु जिन्होंने धार्मिक सामाजिक संगठन स्थापना की थी उसका नाम बताना है। ब्रह्म समाज, आत्मीय सोसाइटी, संभ सभा, ग्राम सभा। इसका सही उत्तर बताइएगा आप दोस्तों। इसका सही उत्तर रहेगा संभ सभा। संभ सभा एक सामाजिक धार्मिक संगठन था जिसका स्थापना गोविंद गुरु द्वारा की गई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊपरमाल किसान पंचबोर्ड की स्थापना कब की गई? आपको बताना है 1915 में, 1916 में, 1917 में और 1918 में। आपको बताना है कि ऊपरमाल किसान पंच बोर्ड की स्थापना कब की गई थी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 1917 में की गई थी। और आपको कमेंट सेक्शन में यह भी बताना है कि ऊपरमाल किसान पंच बोर्ड कौन से किसान आंदोलन से संबंधित है। इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा दोस्तों। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजोलिया किसान आंदोलन का कारण कितने प्रकार के कर और बेगार प्रथा थी? जो बिजोलिया किसान आंदोलन हुआ था वो कितने प्रकार के कर या बेगार प्रथा के अगेंस्ट में हुआ था? बयालीस कर लगाए थे, पचपन, पिचहत्तर या चौरासी, कितने प्रकार के कर या बेगार प्रथा बिजोलिया किसान आंदोलन बनने का कारण बना? इसका सही उत्तर बताना दोस्तों आपको। इसका सही उत्तर हो जाएगा चौरासी। चौरासी प्रकार के ऐसे कर या बेगार प्रथा थी जिसकी वजह से बिजोलिया किसान आंदोलन की शुरुआत की गई थी। चलते हैं आज के आखिरी प्रश्न की तरफ। आखिरी प्रश्न है, किस आंदोलन के दौरान जागीरदार व किसानों के मध्य समझौते को बोल्शेविक संज्ञा दी गई? आपको आंदोलन का नाम बताना है जहां पर बोल्शेविक समझौता हुआ था। बिजोलिया किसान आंदोलन, बेगू किसान आंदोलन, अलवर किसान आंदोलन या फिर अलवर। यहां पर अलवर की जगह आप मेव किसान आंदोलन लिख सकते हैं, मेव, मेव किसान आंदोलन। इसका सही उत्तर बताना दोस्तों आपको। इसका सही उत्तर होगा बेगू किसान आंदोलन। बेगू किसान आंदोलन ऐसा आंदोलन था जिसके अंदर बोल्शेविक समझौते की बात की गई थी। तो ये था टॉप एमसीक्यू सीरीज का टॉप क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण थे। मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए मैं ख्याल रखिए और अपने एग्जाम को और अपने तैयारी को मजबूत कीजिए। Thank you.